आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, Doubtnut में आपका स्वागत है। हमारे सामने जो सवाल दे रखा है इसमें हमें बोला है एक फर्म A और B दो प्रकार के खिलौने बनाती है। प्रत्येक प्रकार के खिलौने में लगा समय मिनट में जो दे रखा है तीन मशीनों के लिए निम्न सारणी में दिया गया है। इसमें देखो खिलौने के प्रकार अपने पास दे रखे हैं A और B, और यहाँ पे तीन तरह की मशीनें दे रखी है एक दो तीन, और इनमें लगा हुआ समय मिनटों में इस तरह से दे रखा है कि A प्रकार के खिलौने के लिए क्रमशः एक दो तीन मशीनों में इस तरह का समय लगता है और B प्रकार के खिलौनों के लिए इस तरह का समय लगता है। अब आगे हमें क्या बोला है, आगे हमें बोला है प्रत्येक मशीन अधिकतम 12 घंटे प्रतिदिन उपलब्ध है। यदि A प्रकार के खिलौने की बिक्री पर साढ़े सात रुपये का लाभ और B प्रकार के खिलौने की बिक्री पर पाँच रुपये का लाभ प्राप्त होता है तो दर्शाइए कि अधिकतम लाभ के लिए प्रतिदिन A प्रकार के 30 और B प्रकार के 60 खिलौने निर्मित होने चाहिए। ठीक है, तो सबसे पहले तो हमें यहाँ पे ये मान लेते हैं कि अपने A प्रकार के जो है एक्स खिलौने निर्मित होते हैं और B प्रकार के जो है वाई खिलौने निर्मित हो रहे हैं। ठीक है, तो देखो माना माना A प्रकार के एक्स व B प्रकार के वाई खिलौने निर्मित होते हैं। ठीक है, निर्मित होते हैं प्रतिदिन, निर्मित होते हैं। अब आगे उसके चलते हैं तो देखो यहाँ पे हमें बोला है सबसे पहले हम उद्देश्य फलन निकाल लेते हैं। यहाँ पे देखो उद्देश्य फलन में जेड बराबर अपने पास जो है एक्स, एक्स खिलौनों के लिए अपने पास साढ़े सात रुपये, तो कितना होगा एक्स एक्स खिलौनों के लिए साढ़े सात एक्स प्लस वाई, एक खिलौने के लिए पाँच रुपये, तो वाई खिलौनों के लिए कितना हो रहा है अपने पास पाँच गुणा में वाई, ये अपने पास आ गया उद्देश्य फलन। फिर चलते हैं हम व्यवरोधों में, तो व्यवरोध प्रथम व्यवरोध तो यही आ गए कि ये कभी भी जो है ऋणात्मक नहीं होने चाहिए, मतलब जो भी अपने पास संगत क्षेत्र आने वाला है वो प्रथम चतुर्थांश में जाने वाला है। ठीक है, उसके बाद हम चलते हैं, देखो प्रथम मशीन के लिए एक तो हमें दे रखा है कि हर मशीन जो है अधिकतम 12 घंटे ही चल सकती है, तो प्रथम मशीन के लिए हम जो है व्यवरोध निकालते हैं। तो देखो ये एक मिनट में ये जो बारह मिनट चलती है तो ये कितने खिलौने देती है, बारह एक्स A प्रकार के, और B प्रकार के कितने दे देती है, छह वाई, और ये कितने घंटे चलती है, बारह। तो ये मिनट में दे रखा था तो ये बारह घंटों को भी मिनट में परिवर्तित करना पड़ेगा, तो बारह गुणा साठ, ठीक है, बारह चकानी बहत्तर मतलब सात सौ बीस, ये अपने पास आ जाएगा। अब मशीन B के लिए देख लेते हैं या फिर इसको ही सरल कर लेते हैं। एक काम करते हैं, सबसे पहले सारी व्यवरोध लिख लेंगे, उसके बाद उनको सरल कर लेंगे। ठीक है, तो ये मेरे पास आ जाएगा कितना, अट्ठारह एक्स।
छोटा या बराबर होगा कितना? ये भी आ जाएगा 720 के, ठीक है। इसी तरह मशीन सी के लिए आ जाएगा छः एक्स प्लस नौ वाई छोटा या बराबर होगा 720 के, ठीक है। अब इनको सरल कर लेते हैं। तो पहला वाला व्यवरोध तो ये तो अपने पास इसी तरह रहेंगे, ठीक है। और ये मेरे पास जो है छः का भाग पूरे में जा रहा है तो दो एक्स प्लस वाई छोटा या बराबर है 120 के। दूसरा वाला अपने पास आ जाएगा कितना, अठारह का भाग पूरे में जा रहा है तो x छोटा या बराबर होगा 40 के। इसी तरह इसका अपने पास आ जाएगा, इसमें देखो तीन का भाग जा रहा है तो दो एक्स प्लस में तीन वाई छोटा या बराबर है 240 के। अब देखो इसका ग्राफ पेपर में संगत क्षेत्र निकालने के लिए इसको एक रेखा बनाना पड़ेगा और रेखा बनाने के लिए इसको समीकरण मानना पड़ेगा। तो पहला वाला तो अपने पास क्या आ जाएगा, दो एक्स प्लस वाई बराबर में 120। तो यहाँ पे जब x बराबर जीरो रखूंगा तो y बराबर 120 प्राप्त हो जाएगा अपने पास, और जब y बराबर जीरो रखूंगा तो x बराबर में 120 बटा दो साठ प्राप्त हो जाएगा। ये दो बिंदु इसलिए निकाले क्योंकि रेखा का निर्माण करने के लिए दो बिंदुओं की जरूरत पड़ती है। तो जीरो एक सौ बीस पहला बिंदु आ गया और साठ जीरो दूसरा बिंदु आ गया। इसी तरह अपने पास ये वाला आ जाएगा कितना, दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर में दो सौ चालीस। जब x बराबर जीरो रखूंगा तो y का मान 80 प्राप्त हो जाएगा, जब y बराबर जीरो रखूंगा तो x का मान 120 प्राप्त हो जाएगा। यहाँ से मेरे पास बिंदु प्राप्त हो जाएगा जीरो अस्सी और यहाँ से मेरे पास बिंदु प्राप्त हो जाएगा एक सौ बीस जीरो और एक सौ बीस जीरो सॉरी ये अपने पास आने वाला है एक सौ बीस जीरो। फिर उसके बाद देखो एक और दे रखा है अठारह एक्स बराबर में, सॉरी x बराबर में चालीस। तो देखो इसमें वाई एक्स के बिल्कुल समांतर रेखा आ जाएगी जहाँ पे y का मान कुछ भी हो x का मान हमेशा ही चालीस प्राप्त होगा। अब देखो इनका निर्माण करने के लिए सबसे पहले एक ग्राफ पेपर ले लेते हैं और उसमें कार्तीय तल बना लेते हैं। तो देखो ये अपने पास आ गया वाई एक्स और ये अपने पास आ गया एक्स एक्स। अब इसमें पैमाना मान लेते हैं, क्या पैमाना मानते हैं हम लोग जो है सबसे पहले मैं ये बता देता हूँ, ये मैंने प्रथम चतुर्थांश लिया है क्योंकि प्राथमिक व्यवरोध यही कह रहे थे x greater than equal to zero और y greater than equal to zero कि जो भी संगत हल प्राप्त होगा वो प्रथम चतुर्थांश में प्राप्त होने वाला है। तो एक खाना बराबर बीस इकाई हम लोग ले लेते हैं, इधर बीस चालीस और इस तरह से आगे तक चलता रहेगा और ऊपर भी अपने पास बीस चालीस आगे तक चलता रहेगा। दोनों को मैं लिख देता हूँ। अब देखो ये मैंने पैमाना लेके बना दिया और उसके बाद अब जो है ग्राफ रेखा का निर्माण कर लेते हैं। तो पहले में जो है जीरो एक सौ बीस और साठ जीरो ये वाली रेखा है, जीरो एक सौ बीस अपने पास ग्राफ जीरो एक सौ बीस यहाँ पे और साठ जीरो यहाँ पे, दोनों को मिलाते हैं एक रेखा का निर्माण। तो देखो ये मैंने रेखा का निर्माण कर दिया, ये अपना समीकरण आ गया, ये दोनों बिंदु आ गए अपने पास। अगले अगली रेखा का निर्माण करते हैं जीरो अस्सी और एक सौ बीस जीरो। तो जीरो अस्सी तो कहाँ गया, जीरो अस्सी अपने पास यहाँ पे आ गया और एक सौ बीस जीरो, एक सौ बीस जीरो कुछ यहाँ पे आ गया। दोनों बिंदुओं को मिलाते हैं।
अब देखो अपने पास एक व्यवरोध और बच गया, इसमें क्या दे रखा था हमें? इसमें हमें दे रखा था x बराबर चालीस, ठीक है? तो देखो x बराबर चालीस पे एक रेखा खींच देंगे तो x बराबर चालीस वाली रेखा इस तरीके से आएगी जहाँ पे y का मान कुछ भी हो, x का मान हमेशा ही चालीस रहेगा, ठीक है? तो ये y x के बिल्कुल समांतर रेखा जाने वाली है इस तरीके से, ठीक है? अब देखो इनके व्यवरोध निकाल लेते हैं सबसे पहले, तो व्यवरोध में क्या होगा? देखो दोनों में जो है लेस देन ज़ीरो था, इसमें भी देखो दो एक्स प्लस वाई छोटा या बराबर है 120 के मूल बिंदु संतुष्ट करेगा, मतलब इसमें भी जो है इधर वाला भाग आ गया और इसमें भी जो है दो एक्स प्लस तीन वाई छोटा या बराबर था 240 के, तो इसमें भी मूल बिंदु की तरफ़ वाला भाग आ जाएगा और इसमें भी देखो x छोटा या बराबर है 40 के, तो इसमें ये x बराबर 40 की रेखा है तो इसमें मूल बिंदु की तरफ़ वाला भाग आ जाएगा। तो तीनों का उभयनिष्ठ हल क्षेत्र जैसे मैं निकालता हूँ तो इस तरीके से अपने पास प्राप्त हो रहा है। देखो यहाँ पे छायांकित कर देता हूँ ये वाला भाग जिसमें तीनों रेखाएँ इसमें शामिल होने वाली है, ठीक है। तो इस ये जो अपने पास परिबद्ध क्षेत्र बनने वाला है, इसमें कुछ कोणीय बिंदु प्राप्त होने वाले हैं। उन कोणीय बिंदुओं को पहले मैं नाम दे देता हूँ और उनके निर्देशांक निकाल लेता हूँ। ये देखो प्रथम कोणीय बिंदु ए जिसके निर्देशांक है ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। ये कोणीय बिंदु बी जिसके निर्देशांक देखो ये चालीस, ये एक्स अक्ष पे चालीस प्राप्त हो रहा है, वाई वाई का मान तो ज़ीरो ही होगा, तो बी कितना हो जाएगा चालीस ज़ीरो, ठीक है। इसी तरह ये अपने पास कितना है ज़ीरो अस्सी, तो ये सी बिंदु इसको नाम दे देता हूँ। इसी तरह ये वाला जो बिंदु है इसको मैं डी नाम दे देता हूँ। डी पे देखो एक्स का मान तो चालीस रहेगा और वाई का मान कितना आ गया, वाई का मान भी चालीस आ गया। इसी तरह ये वाला बिंदु भी निकाल लेते हैं। यहाँ पे देखो एक्स और वाई के दोनों के मान निकाल सकते हैं। ये देखो ये तीस है और ये साठ है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो देख के ही पता लग रहा है, सोल्व करने की जरूरत नहीं है। तो ये अपने पास आ गया तीस और साठ। अब यहाँ पे जो उद्देश्य फलन मैंने क्या निकाला था, उद्देश्य फलन मैंने निकाला था साढ़े सात एक्स और पाँच वाई, ठीक है। तो जेड बराबर में आ जाएगा साढ़े सात एक्स प्लस पाँच वाई, ये आ गया। अब देखो यहाँ पे कोणीय बिंदु सबसे पहले मैं लिख देता हूँ, कोणीय बिंदु क्या क्या है अपने पास। पहला कोणीय बिंदु अपने पास आया था ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है, इस तरीके से यहाँ पे आ जाएगा ये ज़ीरो ज़ीरो। फिर बी अपने पास कितना आ जाएगा, बी अपने पास आ जाएगा चालीस ज़ीरो, सी अपने पास आ जाएगा कितना, सी अपने पास आ जाएगा ज़ीरो अस्सी, डी कितना आया था चालीस चालीस और ई कितना आया था तीस साठ, ठीक है, यही आया था अपने पास। अब कोणीय बिंदुओं पे अपने पास उद्देश्य फलन का मान निकाल लेते हैं, ये ज़ीरो आ जाएगा। ये अपने पास देखो साढ़े सात को अपन चार से गुणा करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, सॉरी साढ़े सात को चार से गुणा नहीं करेंगे, साढ़े सात को चालीस से गुणा करेंगे तो पिछहत्तर गुणा चालीस हो गया, तो पिछहत्तर गुणा पिछहत्तर गुणा चार हो गया, तो पिछहत्तर गुणा चार अपने पास प्राप्त होगा तीन सौ के बराबर, ठीक है, ये तीन सौ आ गया। इसी तरह जेड बराबर यहाँ पे आ जाएगा आठ पंजे।
चालीस तो चार सौ के बराबर प्राप्त होगा। इसी तरह ये अपने पास कितना प्राप्त हो रहा है तो तीन सौ तो ये आ गया और पाँचों का बीस, दो सौ ये आ गया, ठीक है? तो पाँच सौ के बराबर प्राप्त हो रहा है। इसी तरह जेड बराबर यहाँ पे कितना प्राप्त हो रहा है, देखो ये 225 हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा, छह पंजे तीस, तीन सौ हो जाएगा। तो टोटल मिला के पाँच सौ पाँच सौ पच्चीस के बराबर प्राप्त होगा। तो अधिकतम मान कितना आया, अधिकतम मान अपने पास प्राप्त हो गया 525 के बराबर, ठीक है? तो यही अपने पास अधिकतम मान है और अधिकतमीकरण इसका करना था। अब मेरे को ये बताना था अधिकतम अधिकतम जब लाभ प्राप्त हो रहा है, ठीक है, तो ये तो कितना हो गया अधिकतम लाभ, अधिकतम लाभ, अधिकतम लाभ जब प्राप्त होगा तब अपने पास ये 30 और 60 क्या थे, यहाँ पे देखो तीस तो अपने पास जो है विटामिन सॉरी प्रतिदिन ए प्रकार के 30 और बी प्रकार के 60 खिलौने निर्मित करने होंगे। तो ये मैंने बता दिया कि एक्स का मान तो यहाँ पे कितना प्राप्त हो गया 30 और वाई का मान अपने पास 60 प्राप्त हो गया, मतलब एक प्रकार के तो 30 खिलौने और बी प्रकार के 60 खिलौने निर्मित करने होंगे, ये मैंने सिद्ध कर दिया। यही अपना उत्तर है। आशा करता हूँ ये सवाल आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।